आज हम पढ़ने वाले springs related MCU question, question है when a helical compression spring is subjected to an axial compressor load then which one of the following stress will be induced, जब हम helical compression spring में axial compressor load लगाते हैं, तो उसमें इसमें से कौन सी stress induced होती, इसका अधर shear stress, अगला question है, two helical tensile springs of the same material and also having identically main coil diameter and weight have wire diameter d and dy2, the ratio of their stiffness is, 2 helical tensile spring है, helical tensile spring, जो की same material के बने हुए है, इसमें main coil diameter और उसका weight जो है, wire का diameter d and dy2 है, so, इसका ratio stiffness कितना होगा, इस cancer is 64, इसको solve करेंगे, चुँकि deflection का फार्मुलत है 64 P R Q N अपॉन GD बेस्टू 4 या P की जेंगा पर load जो है, load यहाँ पर P है, इसको हम W भी ले सकते हैं, pressure है यहाँ पर, तो P R वेस्टू Q ले लिए इसमें, तो DL equal to 64 P R वेस्टू Q into N upon GD बेस्टू 4, अगर deflection इसका हम P upon DL कर देंगे इसको, तो इसका कितना हो जाएगा, GD बेस्टू 4 upon 64 R वेस्टू Q into N हो जाएगा, इस्टिपनेस के होता है, कितना D वेस्टू 4 upon N का, तो सिंस बाइर डामेटर इस दिस सेम, तो सिंस बाइर डामेटर इस दे, बाइर वेट इस दिस सेम, तो PY4 D1 square N1 equal to PY4 D2 square into N2 हो जाएगा, N1 upon N2 equal to क्या है, D2 upon D1 का square, तो D2 कितना है, 1 और D1 कितना है, 2, तो 1 upon 2 का whole square, तो N upon N2 equal to हो जाएगा, 1 upon 4, K1 upon K2 equal to D1, D का D base to 4 upon D by 2 base to 4, क्योंकि D और D by 2 के पार में convert किया है, into N1 upon N2 upon N1 हो जाएगा, तो K1 upon K2 equal to, इसका value कितनी हो जाएगा, 60, इसका हो जाएगा, 4, 60 into 4 तो 64 हो जाएगा, तो K1 upon K2 equal to हो जाएगा, 64, दोन हिस्टेपने, इसका जो ratio होगा, वो 64 होगा, इसका टिक लगा देगी, यहाँ पर 64, 500 तो साउख्या इसका यहाँ होगा, इसके आंसर है leap spring में शौक इब्जर्व भी होता है और वो कौन से spring है जिसमें शौक इब्जर्वर और बाईब्रेशन यूज होता है ये spring होता है leap spring में दोनों चिजे होती है आब जोटा है और बाइब्रेशन भी होता है अलगा कुशन है इन डेजान आप हैलिकल कम इस प्रिंग्स इस यूजुली टेकर एज डिजाइनिंग में हैलिकल स्प्रिंग के लिए इस प्रिंग इंडेश कितना लेतनी इसका अंसर फाइव पैव इसका करेक्ट आणसर है नेस्ट कुश्चन है, a closed coil helical spring is subjected to an axle load. The stress which is not produced in the wire of the spring is इसका अगरा बेंडिंग stress. एक closed coil helical spring है, इसमें axle load एप्लाई हो रहा है. इसमें क्या जो की है, जो की not produced हो, बायर का spring में इसका अगरा बेंडिंग stress है, बेंडिंग stress है इसका अगरा होता है. नेस्ट कोश्यन है इसको हम क्या बोलते हैं मास्टर लीफ बोलते हैं नेस्ट कोश्यन है इफ इस्प्रिंग डेफ्लेक्ट 50 mm अंडर आप कितना लोड पर हो इसमें इनर्जी अप्जाब्ड हो रहे है इसमें ग्रेजुली अप्लिकेशन से लोड कुन सा होगा कितना होगा इसका अंसर है इसको सॉल्ब करेंगे इसको मीटर में करेंगे तो 0.05 मीटर के बराबर हो जाएगा लोड है पी एक्वाल टू किलो न्यूटन दिया हुआ इसको न्यूटन में करेंगे तो 2 इंटू 10 बेस टू क्यू न्यूटन हो जाएगा energy absorbed by the spring energy का formula यह होगा absorbed के लिए एक्वाल टू वन अपन टू पी इंटू डैल वन अपन टू प्रेशर लोड इंटू deflection so 1 by 2 load कितना है 2 into 10 बेस टू क्यू इंटू deflection कितना 0.05 इसको solve करेंगे तो आजागा 50 Joule तो जो energy absorbed होगी कितने होगी 50 Joule के बराबर होगी इसका answer हो जाएगा 50 Joule इसका correct answer next question है two springs with stiffness 2 newton per meter and 3 newton per meter are connected in parallel then the equivalent stiffness is 2 spring है जिनकी stiffness क्रमसा 2 newton per meter और 3 newton per meter है जो की एक दूसरे के parallel connect है इसका equivalent stiffness कितना होगा है इसको solve करेंगे इसको solve करेंगे तो दो spring है जिसका stiffness k1 equal to 2 newton per meter और k2 equal to 3 newton per meter पहले spring का stiffness 2 newton per meter है और second spring का stiffness है 3 newton per meter एक दूसरे से parallel connect है इसलिए equivalent stiffness equal to हो जाएगा k1 plus k2 दोनों spring की stiffness add हो जाएगी तो k1 plus k2 मतलब 2 plus 3 तो 5 newton per meter हो जाएगा तो equivalent stiffness कितना हो जाएगा कि equivalent equal to 5 newton per meter इसका असर हो जाएगा इसलिए इसको mark कर देंगे 5 newton per meter इसका correct answer होगा next question है for the sonne figure diagram देख करके if k1 equal to 10 newton per meter k2 equal to 20 newton per meter and theta equal to 30 degree then equivalent stiffness आप the system will be newton per meter आप जो की diagram देखोगे diagram में देख करके यदि k1 equal to 10 newton per meter और k2 equal to 2 newton per meter मतलब इस diagram में जो दिया है k1 दिया है 10 newton per meter k1 की value कितने दी है 10 newton per meter और k2 की value कितने दी है 20 newton per meter इसमें जो angle है theta angle है theta equal to 30 degree है तो इसका equivalent stiffness कितना होगा यह निकालना है दिया है तो डाइग्राम में दिया हुगा इस diagram में k1 equal to 10 newton per meter और k2 equal to 20 newton per meter theta equal to 30 degree तो इसका equivalent stiffness कितना newton per meter होगा इसको solve करेंगे solve करेंगे आंसर करेंगे stiffness आप दी system in parallel parallel में क्या हो जाए कि equivalent stiffness कितना हो जाएगा दोनों add हो जाएंगे तो parallel में है दूनों एक दूसरे से parallel में होते हैं तो इसमें क्या होता है दोनों add हो जाएगा k1 10 है और k2 20 है तो 10 plus 20 कितना हो जाएगा 30 newton per meter equivalent stiffness कितना हो जाएगा 30 newton per meter next question है a helical spring is made of 12 mm diameter wire wire binding it on a 120 mm diameter mandrel if there are 10 hectare turns and modulus of rigidity of material is 8.2 into 10-24 newton per meter the spring constant will be a helical spring है जो कि बना हुआ है 12 mm wire का diameter हो उनका binding है जिसमें कि उसका diameter कितना है mandrel का 120 mm जैसी यदि इसमें 10 hectare turn हो तो modulus of rigidity इसमें कितनी दी हो 8.2 into 10-24 जिसका spring constant कितना होगा इसके लिए क्या करेंगे हम इसको कोशन में दिया है helical इसमें wire का diameter कितना कितना दिया है 12 mm और main diameter दिया है इसका 120 mm नम्मर आप एक्टो टर्म्स दिया हुए 10 modulus of rigidity दिया है 8.2 into 10-24 तो इसमें इसमें आपको spring constant निकालना spring constant कितना होगा solve करेंगे solve करने पर wire का diameter कितना दिया है small d equal to 12 mm coil diameter main diameter कितना दिया capital D equal to 120 mm number effect of turns at n equal to 10 and modulus of rigidity g equal to 8.2 into 10-24 in turn per mm spring constant आपको निकालना कि equal to जो की formula होता है कि equal to gd-24 upon 8dqn g की value हम put कर देंगे 8.2 into 10-24 और d जो दिया है यह कर देंगे 12 यहां पर 12 put up कर देंगे और upon 8 जो गतो रहेगा capital D जो दिया है यह दिया है 120 तो 120 into 10 बेस्ट फूट अप कर देंगे into number effect of turns यह दिया हुए 10 10 put up कर देंगे इन सबको value put करने के बाद इसको जब solve करें के लसी से तो आसा जाएगा 12.3 newton per mm तो इसका जो spring constant है वह कितना जाएगा 12.3 newton per mm इसमें यह option दिया नहीं इसलिए इसका answer यह वाला होगा light answer होगा के equal to 12.3 newton per mm इसमें option में कोई भी question में दिया नहीं option में 12.3 newton per mm होगा next question है free length for helical compression spring having helical compression spring का free length का formula क्या हो free length of helical compression spring having square ends is given by for free length हो जाएगा lf जोगी formula होता है l0 equal to pn plus 3d होता जहाँ पर pn होता है नम्मरा pitch और n होता है d होता है byr का diameter तो फिरी length का formula हो जाएगा lf भी ले सकते या फिर 0 भी या फिर 0 से भी नोट कर सकते हैं क्योंकि होता है PN प्लस 3D यह इसका फार्मुला होता है यह PN होता है नम्मरा पिछ और D होता है बायर का डायमेटर इसका अंसर हो जाएगा PN प्लस 3D करेक्ट अंसर होगा इसका है, A simple spring mass vibrating system has a natural frequency of N. If the spring constant is halved and mass is doubled, then natural frequency will become एक simple spring है, mass vibrating system है, जिसकी natural frequency n है, यदि spring stiffness इसका hard हो और mass इसका double कर दिये जाए, spring stiffness आदी कर दिये जाए और mass double कर दिये जाए, तो इसका natural frequency कितनी होगी, इसका solution करेंगे, solution में चोंकि आपको natural frequency के फार्मल होता है, fn equal to 1 upon 2pi root k upon m होता है, natural frequency कितनी है, n है, तो n equal to 1 upon 2pi root k upon m, जो कि equation number first है, given if spring stiffness is halved and mass double, इसमें अगर spring stiffness आदी कर दिये जाए, और mass को double कर दिये, तो क्या हो जाएगा, fn equal to 1 upon 2pi root k upon 2 हो जाएगा, और upon 2m हो जाएगा, क्योंकि हम k की जिंगा पर क्या कर रहे है, k upon 2 कर रहे है, यह halved हो रहा है stiffness, और m की जिंगा पर क्या लिखना है, 2 into m, मतलब mass double करना है, तो k की जिंगा पर यह put up कर देंगे, और m की जिंगा पर यह put up कर देंगे, फार्मूले में, तो यह equation first है, equation second, अब from equation first and second को solve करेंगे, n upon fn equal to 1 upon 2 pi root k upon m है, उपर वाला, और नीचे 1 upon 2 pi root k upon 4m है, इसको solve करेंगे हम, solve करने पर यह पूरा cancel हो जाएगा, k से k cancel हो जाएगा, root से root cancel हो जाएगा, m से m cancel हो जाएगा, यहाँ बचेगा, n y 2 आजाएगा, यहाँ पर, अगर इसको root से बाहर निकालेंगे, तो कितना आजाएगा, 2 आजाएगा बाहर, इसको आजाएगा, n y 2, तो fn equal to natural frequency कितनी हो जाएगी, n y 2 के बराबर हो जाएगी, तो natural frequency will have halbd हो जाएगी, आदी हो जाएगी, इसका आंसर हो जाएगा, यहाँ इसका आंसर हो जाएगा, n y 2 हो जाएगा, इसका आंसर, नेस्ट कुश्चन है, the walls factor is involved in the design of, walls factor designing में किसमें involved होता है, इसका आंसर है, spring में, अंगला कुश्चन है, for squared ground ends in helical coil compression spring, the number of active coils is theoretically, इसका आंसर है, 2 coils less than the total number of coils, दो कोईल, जो की, total number of coils है, कम होती है, तो 2 coils less than the total number of coils, for squared ground ends in helical coils, spring, compression spring, the number of active coils is theoretically क्या हो जाएगा, 2 coils less than the total number of coils, अब इसमें आपको टेबिल बनाएगे, जिसमें spring end बताएगा है, उसमें number of active, effective coil भी बताएगा, क्या होता है, plain end है, spring का end point, plain end है, तो इसमें total coil होगा, number of active coils, और plain end grounded है, जिसमें total coil कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, और flat या squared है, जिसमें total coil 2 हो जाएगा, squared and grounded है, जिसमें total coil 2 हो जाएगा,